हेलो फ्रेंड्स, आज हम Indian Evidence Act 1872 को डिटेल में स्टडी करेंगे। Indian Evidence Act को हम bare act के साथ में रेफ़र करेंगे handwritten Notes को। bare act को पढ़ेंगे जिससे हमें उसके डिटेल प्रोविज़न हर एक सेक्शन के जान पाएंगे। और handwritten Notes को रेफ़र करने का मेन मोटिव ये है कि हम उसके की पॉइंट्स को जान पाएँ, क्योंकि हम यूजुअली जब भी की पॉइंट को हर एक सेक्शन के की पॉइंट को डिनोट कर पाते हैं तो एमसीक्यू सॉल्व करने पे बहुत बेनिफिट होता है। हम डायरेक्ट उस सेक्शन को रिकॉल कर पाते हैं। तो हैंड सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं handwritten Notes से, जिससे हमें उसके basic structure Indian Evidence Act के बारे में थोड़ा सा जानकारी मिल जाए। हम handwritten Notes को रेफ़र हर एक सेक्शन की बात करते रहेंगे ताकि हम वहाँ पर उसका डिटेल प्रोविज़न जान जाए और यहाँ पर उसके की पॉइंट जान पाए। तो सबसे पहले हम उसका बेसिक स्ट्रक्चर जानते हैं Indian Evidence Act का। Indian Evidence Act 1872 कब इनैक्टमेंट हुआ था? इसकी इनैक्टमेंट डेट है 15 मार्च 1872 और इसे act number 1 of 1872 भी कहते हैं। एमसीक्यूज़ का आता है, एमसीक्यू आता है कि Indian Evidence Act कौन सा एक्ट नंबर है, तो it's a act number 1। साथ में इसके कितने पार्ट्स हैं, तो Indian Evidence Act के 3 पार्ट्स हैं। चैप्टर 11 है इसके अंदर और सेक्शन इसके अंदर है 167। टोटल 167 चैप्टर्स हैं, इलेवन सॉरी 167 सेक्शंस हैं, चैप्टर 11 है और पार्ट 3 है। इसको 3 पार्ट्स में बाइफर्केट किया गया है। तो पहला पार्ट बात करता है रिलीवेंसी ऑफ फैक्ट के अंदर, जिसके अंदर 2 चैप्टर्स आते हैं, chapter 1 and chapter second. Chapter 1 बात करता है प्रिलिमिनरी के लिए, जो बात कर रहा है 1 से लेकर 4 तक सेक्शन के लिए, 1 टू 4 सेक्शन कवर करता है चैप्टर 1। चैप्टर 2 कवर करता है 5 टू 55 सेक्शन को, जिसमें आता है रिलीवेंसी ऑफ फैक्ट्स के लिए। अब पार्ट सेकंड बात करता है ऑन प्रूफ के बारे में। इसके अंदर 4 चैप्टर आते हैं। ये फोर्थ चैप्टर, चैप्टर 3, 4, 5, 6, ये चारों को कवर करता है पार्ट सेकंड। चैप्टर 3 कवर करता है facts which need not to be proof, जिसके अंदर सेक्शन 56 से 58 तक को कवर किया गया है। और चैप्टर 4 बात करता है ऑरल एविडेंस को, जो 59 से 60 को कवर किया जा रहा है। चैप्टर 5 बात करता है डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के बारे में, जो 61 से 98 तक को कवर करता है। चैप्टर 6 बात करता है exclusion of oral evidence by documentary, जो 91 से लेके 100 तक के सेक्शन को कवर करता है। और सबसे लास्ट पार्ट है Indian Evidence Act का पार्ट थर्ड। पार्ट थर्ड बात करता है production and effect of evidence. इसके अंदर टोटल 5 चैप्टर्स हैं। चैप्टर 5 कैसे हैं? चैप्टर 6, 7, 8, 9, 10 एंड 11। ये टोटल 5 चैप्टर कवर करता है पार्ट थर्ड। चैप्टर सेवन बात करता है बर्डन ऑफ प्रूफ के लिए, जो 101 से लेके 114 ए तक को कवर कर रहा है। चैप्टर एट बात कर रहा है स्टॉपल के लिए, जो 115 से 170 को कवर कर रहा है। चैप्टर नाइन बात करता है विटनेसेस के बारे में, जो 118 से 134 सेक्शन को कवर करता है। चैप्टर टेन बात करता है एग्जामिनेशन ऑफ विटनेसेस, जो सेक्शन 135 से 166 सेक्शंस को कवर करता है। लास्ट चैप्टर है जो हमने पढ़ा था Indian Evidence Act के अंदर टोटल कितने चैप्टर है, इलेवन चैप्टर। तो लास्ट चैप्टर पार्ट थर्ड के अंदर कवर कर रहा है, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही सेक्शन है, improper admission and rejection of evidence, section 167। ये हमने Indian Evidence Act के हैंड रिटन Notes से हमने कवर कर लिया। अब हम डायरेक्ट जाते हैं Indian Evidence Act के सेक्शन वन पर। हमने Indian Evidence Act को एक्ट नंबर वन ये हमने पढ़ लिया था हैंड रिटन Notes के अंदर, और इसकी इनैक्टमेंट डेट भी हमने पढ़ ली थी। पार्ट कितने हैं, टोटल थ्री पार्ट्स हैं, हमने पढ़ लिया। पहला पार्ट हम बात करता है रिलेवेंसी ऑफ फैक्ट के बारे में, और पहला चैप्टर हमने बता दिया था कि पहला चैप्टर के अंदर सेक्शन कौन-कौन से कवर करते हैं। सेक्शन वन से लेके फोर तक कवर करते हैं पार्ट वन के अंदर। तो सेक्शन फर्स्ट बात करता है शॉर्ट टाइटल के लिए। This act may be called the Indian Evidence Act 1872, कि ये एक्ट किस नाम से जाना जाएगा, Indian Evidence Act 1872 के नाम से जाना जाएगा। इसका एक्सटेंड के बारे में बात किया जाता है, it extend to all of India. ठीक है, ये जो बात है except the state of Jammu and Kashmir, अब ये हट चुका है। अब ये जम्मू एंड कश्मीर में भी अप्लाई होता है। ये जम्मू एंड कश्मीर में अप्लाई होता है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से टू थाउजेंड नाइनटीन से। टू थाउजेंड नाइनटीन से ये Indian Evidence Act Jammu and Kashmir में भी अप्लीकेबल है। And to all judicial proceeding और before any court including court martial other than court martial convey under the Army Act, Naval Disciplinary Act और इंडियन नेवी डिसिप्लिनरी एक्ट और Air Force Act, but not to the affidavit presented to any court और officer nor to proceeding before an arbitrator. अब हम इसको साथ में रेफ़र करेंगे हैंड रिटन Notes से, जिससे हम बहुत इजीली जान पाएंगे कि ये कहाँ का एक्सटेंड होता है Indian Evidence Act. Part one relevancy of fact, chapter one preliminary जो सेक्शन वन से लेकर फोर तक कवर कर रहा है, और सेक्शन वन में short title, extend and commencement, commencement के बारे में बात किया है। तो Indian Evidence एप्लीकेबल होता है होल ऑफ इंडिया, जो हमने अभी पढ़ा है। इसके अंदर जम्मू एंड कश्मीर भी एप्लीकेबल है। Whole of India, all judicial proceeding, सभी तरह की जुडिशियल प्रोसीडिंग के अंदर Indian Evidence Act कवर होता है और कोर्ट मार्शल में भी Indian Evidence Act कवर होता है।
कहाँ अप्लाई नहीं होता है? तो Indian Evidence Act अप्लाई नहीं होता है आर्मी में, army act, naval discipline act में, इंडियन नेवी एक्ट में, एयरफोर्स एक्ट में और एफिडेविट में भी, और proceeding before an arbitrator. Arbitrator के बिफोर उसके सामने जो भी प्रोसीडिंग की जाती है वो भी एविडेंस एक्ट के अंदर एप्लीकेबल नहीं है। तो तीन पॉइंट्स हैं जो एविडेंस एक्ट के अंदर एप्लीकेबल नहीं है, वो यहाँ हम हैंड रिटन नोट से जान पा रहे हैं। अब इसकी इन्फोर्समेंट डेट हमने पहले ही पढ़ ली थी कि फर्स्ट सितंबर 1872 इसकी इन्फोर्समेंट डेट है। सेक्शन टू रिपील हो चुका है, बट हाँ इसका क्वेश्चन आता है कि कौन से एक्ट से सेक्शन टू रिपील हुआ है। जेलों के अंदर ये क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है कि सेक्शन टू कौन से एक्ट से रिपील हुआ है। तो सेक्शन टू रिपील हुआ है 1938, रिपीलिंग एक्ट ऑफ 1938 से सेक्शन टू और शेड्यूल वो क्या हुआ है, रिपील हो चुका है। अब हम बात करते हैं सेक्शन थ्री के अंदर बैरेक्ट से। बैरेक्ट के अंदर सेक्शन थ्री को डिफाइन किया गया है डेफिनेशन क्लॉज से नहीं, इंटरप्रिटेशन क्लॉज से डिफाइन किया गया है। हर हम एक्ट को देखते हैं जहाँ पर और यूजुअली सेक्शन टू या सेक्शन थ्री डेफिनेशन क्लॉज होता है, बट Indian Evidence Act के अंदर सेक्शन थ्री इंटरप्रिटेशन क्लॉज के अंदर से डिफाइन किया गया है। तो इंटरप्रिटेशन क्लॉज कहता है in this act the following words and expression used in the following sense unless the contrary intention appear for the context. सबसे पहले डिफाइन किया गया है कोर्ट को। Court include all जजेस and magistrate, all person except arbitrator legally authorise to take evidence. Means, means court के अंदर क्या क्या आते हैं, कौन कौन आते हैं, सॉरी, कोर्ट के अंदर सारे जजेस आते हैं, मजिस्ट्रेट आते हैं, all person legally authorise to take evidence, वो सारे पर्सन आते हैं जो ऑथराइज है कि वो एविडेंस ले सकते हैं। पर कौन नहीं आता है कोर्ट के अंदर, डेफिनेशन के अंदर आर्बिट्रेटर कोर्ट की डेफिनेशन के अंदर इंक्लूड नहीं होता है। एक बात और, जो ये इंटरप्रिटेशन क्लॉज है इसके अंदर टोटल कितने डेफिनेशन दी गई है, तो टोटल इसके अंदर टेन डेफिनेशन दी गई है। ये भी सेक्शन पूछा लिया जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है काफ़ी बार। अब हम बात करते हैं फैक्ट के बारे में। Fact means and include anything, state of thing और relation of thing capable of being prescribe by senses. And second बात करता है any mental condition of which any person is conscious. ठीक है, अब हम इसको, अब इसे हम डिटेल में समझते हैं कि फैक्ट का मतलब क्या होता है, फैक्ट को इंक्लूड किया गया है। फैक्ट मतलब होता है एनीथिंग, कोई भी चीज़, स्टेट ऑफ थिंग, कोई भी state of thing, anything, state of thing और रिलेशन ऑफ थिंग। एनीथिंग मतलब यहाँ पर एक पर्सन है, ठीक है, या यहाँ पर एक बॉक्स पड़ा है तो वो box anything state of thing और किस पे पड़ा है? टेबल पे पड़ा है तो वो स्टेट ऑफ थिंग और रिलेशन ऑफ थिंग। यहाँ पर उस टेबल के पास में एक और पेन का बॉक्स पड़ा है तो उनके बीच में रिलेशन क्या है? तो anything state of thing relation of thing capable of being prescribe by senses, जिसको हम प्रिस्क्राइब कर लेते हैं अपने सेंसेस से। और इसका सेकंड पॉइंट क्या आता है? Any mental condition of which any person is conscious, कोई सी भी ऐसी mental condition of which any person is conscious, उसको भी हम क्या कहेंगे? फैक्ट कहेंगे। अब फैक्ट को टू टाइप्स पे डिफाइन किया जाता है जो हम अभी पढ़ते हैं। फैक्ट्स फिजिकल फैक्ट्स भी होते हैं और मेंटल फैक्ट्स भी होते हैं। फिजिकल फैक्ट्स जिसको हम प्रिस्क्राइब कर लेते हैं अपने सेंसेस से, जो हमारी इंद्रियां हैं उनसे हम उसको प्रिस्क्राइब करते हैं, उसको हम ग्रहण करते हैं। और mental fact, mental fact those facts for which by any person is conscious, ठीक है। अब इस फैक्ट के अंदर सबसे पहली बात है, इंपॉर्टेंट बात है कि a person has a certain reputation is a fact. जो इलस्ट्रेशन ई के अंदर हमको बताया गया है कि फैक्ट और क्या-क्या है, जो फिजिकल मेंटल हम बात कर रहे हैं उसके साथ साथ किसी पर्सन की सर्टन रेपुटेशन भी एक फैक्ट है, तो उसको भी हम क्या करेंगे, फैक्ट की डेफिनेशन के अंदर इंक्लूड करेंगे। अब दूसरा सेक्शन आता है, सॉरी दूसरा डेफिनेशन आती है रिलेवेंट के बारे में। Relevant means one fact is said to be relevant to another when one is connected with the other in any of the way refer to the provision of this act relating to the relevancy of fact. कि एक फैक्ट जिसको कहा गया है कि वो रिलेवेंट होगा टू अनदर, ठीक है, when one fact is connected with the another in any of the way referred in the provision of this act. इस एक्ट मतलब एविडेंस एक्ट के अंदर जो भी प्रोविज़न रेफर किया गया उसके अंदर relating to the relevancy of fact, किससे रिलेट कर रहा हो, रिलेवेंसी ऑफ फैक्ट से वो रिलेट करता हो। मीन्स कि रिलेवेंट का मतलब क्या होता है, ऐसा फैक्ट जो कनेक्ट हो रहा है किसी अदर फैक्ट से, connect with the other fact, ठीक है, और connect by any way mention under the this act. अब इस एक्ट के अंदर मतलब Indian Evidence Act के अंदर जो मेंशन किए गए हैं, तो हमने पहले ही पार्ट फर्स्ट के अंदर पढ़ लिया था कि चैप्टर दो के अंदर जो हमें क्या बात कर रहा था रिलीवेंसी ऑफ फैक्ट के बारे में, जो सेक्शन फाइव से लेके फिफ्टी फाइव तक को कवर करता है। तो रिलीवेंसी को कवर करने वाला सेक्शन कहाँ से कहाँ तक है, फाइव से लेके फिफ्टी फाइव तक के ही सेक्शन है जो रिलीवेंसी को कवर करेगा। तो connected by any way mention under this act, तो इस एक्ट के अंदर कौन से कौन से सेक्शन है, फाइव से लेके फिफ्टी फाइव है, जो कनेक्ट कर सकते हैं वो क्या कहलाए जाएंगे, रिलीवेंट। वो सारे सेक्शन क्या क्या कहलाए जाएंगे, रिलीवेंट कहलाए जाएंगे, जो रिलीवेंट की सेक्शन के अंदर रिलीवेंट की डेफिनेशन को कवर करेंगे।
Fact and issue. Fact and issue की डेफिनेशन कहती है the expression fact and issue means and include any fact from which either by itself or in connection with other fact, या तो खुद या किसी के कनेक्शन से with other fact the existence, non existence, nature, extent of any right, liability, disability asserted, denied in any suit or proceeding necessarily follow. Fact का मतलब क्या हुआ? ऐसा कोई फैक्ट जो खुद से या किसी और फैक्ट से क्या हो जाता है, कनेक्शन में आता है, कनेक्ट होता है किससे, उसके एग्जिस्टेंस से, उसके नॉन एग्जिस्टेंस से, उसके नेचर से, उसके एक्सटेंट से, उसके right, liability, disability, assert, denied, किसमें, एनी सूट और प्रोसीडिंग। इसको हम अब हमारे हैंड रिटन नोट से अच्छे से समझते हैं। फैक्ट, फैक्ट के अंदर क्या गया है, फैक्ट एंड इशू इसको डिफाइन करता है any fact from which, any fact from which either by itself, क्या खुद या with connection of other fact, खुद या either by itself connection with other fact, any fact from which, ठीक है, उसके क्या होगा, उसके एग्जिस्टेंस के, उसके नॉन एग्जिस्टेंस के, उसके नेचर के, उसके एक्सटेंट के, of any right, liability, disability asserted और denied in any suit और प्रोसीडिंग। जो आपने क्या डिनाई कर दिया, या तो आपने किसी सूट के अंदर या किसी प्रोसीडिंग के अंदर उसकी राइट, लाइबिलिटी, डिसेबिलिटी को असर्टेड किया है या फिर डिनाई कर दिया गया है, तो वो क्या होगा, फैक्ट एंड इशू होगा। अब इसका एक्सप्लेनेशन कहता है रिलेटिंग टू सीपीसी के बारे में, सिविल प्रोसीजर कोड के बारे में कहता है any court record an issue of fact, जो कोई रिकॉर्ड करता है इशू ऑफ फैक्ट को जिसमें कोई असर्टेड कर रहा है या डिनाइड कर रहा है, in the answer of such issue is a fact issue, means वो क्या कहलाया जाएगा, फैक्ट एंड इशू कहलाया जाएगा कि आपने किसी चीज़ को हामी भरी है, किसी चीज़ को नकारा है उसके आंसर को देते हुए, ठीक है, in any, in the answer of such issue, उस आंसर को देते हुए, उस इशू के आंसर को देते हुए, तो वो क्या कहलाया जाएगा, फैक्ट एंड इशू। अब हम स्टडी करते हैं डॉक्यूमेंट की डेफिनेशन को। Document means any matter expressed or describe upon any substance by means of letter, figure, marks or by more than one of those means intended to be used or which may be used for the purpose of recording of that matter. यहाँ वर्ड को प्लीज़ अंडरलाइन कीजिएगा, रिकॉर्डिंग दैट मैटर। ये जो वर्ड लिखा है इसका पर्पस क्या है इस डॉक्यूमेंट का, for the purpose of recording that matter. अब देखिए डॉक्यूमेंट की डेफिनेशन दो जगह दिखाई गई है। एक तो Indian Evidence Act के सेक्शन थ्री के अंदर भी है डिफाइन की है और section twenty nine of IPC के अंदर भी डिफाइन की गई है, जो ऑलमोस्ट सिमिलर है, बट इसमें एक वर्ड है जो बहुत अलग है, जो मैंने ऑलरेडी अभी आपको थोड़ी देर पहले ही अंडरलाइन करवाया है। सेक्शन थ्री बात करता है और section twenty nine Indian Evidence Act का डॉक्यूमेंट के बारे में बात करता है कि एनी मैटर एक्सप्रेस और डिस्क्राइब, सेम है ये दोनों बात, upon any substance by means of letter, figure, marks, more than one of those means, या एक से ज़्यादा लेटर, फिगर, मार्क या इनसे एक से ज़्यादा कोई भी मैटर uh, को डिस्क्राइब किया लेटर में, फिगर में, मार्क्स में, more than one of this means. But इसका जो ये फोर्थ पॉइंट है, इंटेंडेड टू बी यूज्ड और may be use for the purpose of recording, for the purpose of recording that matter. और इंडियन आईपीसी के अंदर, इंडियन पीनल कोड के अंदर बोला है इंटेंडेड टू बी यूज और which may be use as a evidence of that matter. यहाँ पर एविडेंस के लिए आईपीसी, सॉरी इंडियन आईपीसी के लिए यूज़ किया गया है और Indian Evidence के लिए रिकॉर्डिंग के लिए यूज़ किया गया है। इसलिए यहाँ पर इन दोनों डेफिनेशन में एक ही फ़र्क है। इसके फोर्थ पॉइंट पे जहाँ पर हम कह रहे हैं यहाँ पर रिकॉर्ड किया जा रहा है, वहाँ पर एविडेंस के लिए कहा जा रहा है। और caricature is a document. Caricature क्या होता है, जो कार्टून्स होते हैं ना, जो कार्टून में ड्राइंग की जाती है, कार्टून में डिफाइन किया, उसको हम कहते हैं कैरिकेचर। उससे भी हम क्या मानते हैं, डॉक्यूमेंट मानते हैं। Indian Evidence Act का एक एविडेंस के बारे में पढ़ रहे हैं तो एविडेंस की डेफिनेशन को भी जानना बहुत ज़रूरी है। Evidence means and include all statement which court permit और require to be made before it by witnesses. जिसे कोर्ट परमिट कर रहा है और चाहता है कि वो क्या करे, require to be made by witnesses, witnesses उसको दे स्टेटमेंट को in the relation to matter of fact under inquiry. कहाँ पर, किस टाइम पे, इंक्वायरी के टाइम पे। और such statement is called oral evidence, तो उन स्टेटमेंट को कहा जाएगा oral evidence. All documents including electronic record produce for the inspection of court. यहाँ क्या है, इंस्पेक्शन ऑफ कोर्ट के लिए आपने क्या प्रोड्यूस करा है, आपने कोर्ट को दिया है कि कोर्ट उसको क्या करे, इंस्पेक्शन करे उसका। तो कौन से, all document including electronic record, तो उसको कहा जाएगा डॉक्यूमेंट्री एविडेंस। एविडेंस दो टाइप्स के हैं, बता दिए ऑलरेडी, ऑरल और डॉक्यूमेंट्री। तो ऑरल के अंदर क्या है, जो स्टेटमेंट बाय विटनेस है, किसका स्टेटमेंट, विटनेस का statement before court under inquiry. Inquiry के टाइम पर विटनेसेस का जो स्टेटमेंट है वो कोर्ट को सामने प्रोड्यूस किया जा रहा है इंक्वायरी के टाइम पे, तो वो स्टेटमेंट क्या कहलाया जाएगा, ऑरल एविडेंस। ठीक है। और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस की बात करते हैं तो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस में ऑल डॉक्यूमेंट, जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो, और इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स, जो इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स है वो, Produce for the inspection of a court, ये किस लिए प्रोड्यूस किए जा रहे हैं? Inspection of a court, court के इंस्पेक्शन के लिए। तो उन्हें क्या जाता है? डॉक्यूमेंट्स। अब इसका नोट की बात करते हैं कि जो स्टेटमेंट है in affidavit are not evidence. हमने पहले ही सेक्शन में पढ़ लिया था कि एफिडेविट पर Indian Evidence Act एप्लीकेबल नहीं होता है, बट इसका एक्सेप्शन क्या है? इसका एक्सेप्शन सिविल में मतलब सीपीसी के अंदर अगर हम देखें तो ऑर्डर 19 के अंदर हमको इसका एक्सेप्शन मिल जाता है, और सीआरपीसी के अंदर हम देखें तो सेक्शन 295 और 296 के अंदर हमको इसका एक्सेप्शन मिल जाता है, जहाँ पर एविडेंस एक्ट के अंदर एफिडेविट को भी यूज़ किया गया है। और इंपॉर्टेंट सेक्शन या इम्पोर्टेंट सॉरी डेफिनेशन हम बात करते हैं proof, disprove, not proof. Proof means a fact is said to be proved when after considering the matter before it the court either believe it to be exist or consider itself existence so probable that a prudent man ought under the circumstances of a particular case to the act upon the suspicion that is exist. Means simple meaning इसका ये है, जहाँ पर कोर्ट को बिलीव होता है कि ये जो एक्ट है, जो ये फैक्ट है, वो एग्जिस्ट करता है, ठीक है। जो साधारण एक मनुष्य है वो भी इसको देख के बता सकता है हाँ भाई ये एक्ट सॉरी ये फैक्ट एग्जिस्ट करता है, तो वो क्या हो सकता है? प्रूव्ड। जो मीनिंग है प्रूव्ड का, proof after considering the matter before it. Court जो मैटर को कंसिडर करता है तब after considering the matter before it court believe it to be exist. Court क्या करता है? बिलीव करता है ये एग्जिस्ट है। और कोर्ट क्या करता है? Consider highly probable, highly probable that a prudent man of under the circumstance of particular case, कि वो एक कोई साधारण मनुष्य है, ठीक है, वो भी इसको अगर देखता है तो वो हाईली प्रोबेबल चीज़ है कि हाँ वो चीज़ क्या है, एग्जिस्टेंस के अंदर है। अब हम डिस्प्रूव के लिए, डिस्प्रूव के अंदर क्या बताया गया? A fact is said to be disprove after considering the matter before it the court either believe that it does not exist. इसमें क्या था प्रूफ के अंदर? कोर्ट क्या करती है? बिलीव करती है कि वो एग्जिस्टेंस में है, कोर्ट बिलीव इट एग्जिस्ट. और इसमें क्या कहती है court? That believes that it does not exist. Court believe it does not exist after considering matter before it. Court जब मैटर अपने सामने कंसिडर करता है तब वो बिलीव करता है इट डज नॉट एग्जिस्ट और कंसिडर करता है it not, it's non existence so probable that a prudent man under the circumstance it does not exist. कि जो कोई साधारण मनुष्य है वो देख के बोल सकता है कि ये चीज़ एग्जिस्टेंस में ही नहीं है, तो वो होती है डिस्प्रूफ। और प्रूफ क्या होती है? जब वो साधारण पर्सन हाईली प्रोबेबल कर दें कि नहीं ये एग्जिस्टेंस के अंदर है, ये चीज़ ये एग्जिस्टेंस में होनी चाहिए, होती है, होती है, तो वो क्या है? प्रूफ्ड। नहीं होती है, एक साधारण मनुष्य कहता है तो क्या होगी वो? डिस्प्रूव।
अब बात करते हैं सेक्शन, सॉरी मैं बार बार सेक्शन सेक्शन बोल रही हूँ, it's a definition, section नहीं है ये, ये डेफिनेशन है। सेक्शन थ्री के अंदर इंटरप्रिटेशन क्लॉज है इसका। इसमें सेक्शन डेफिनेशन बात करता है not proved के लिए, a fact is said to be not proved when it is neither prove और not disprove. जब ना वो प्रूफ हुआ है पूरी तरह से, ना ही वो डिसप्रूव हुआ है पूरी तरह से, तो उस फैक्ट को हम क्या बोलेंगे, not proved. और इंटरप्रिटेशन क्लॉज के अंदर जो साथ लास्ट में डिफाइन किया गया है इंडिया को, तो India means the territory of India. अब बात करते हैं सेक्शन फोर के बारे में, जो लास्ट सेक्शन है चैप्टर वन का। चैप्टर वन के अंदर वन से लेकर फोर तक सेक्शंस डिफाइन किए गए हैं। चैप्टर सेक्शन फोर बात करता है मे प्रेज्यूम, शैल प्रेज्यूम और कंक्लूसिव प्रूफ को। मे प्रेज्यूम के अंदर हम जानते हैं may presume whenever it is proved, क्या लिखा है, whenever it is proved by this act that the court may presume it may either regard such fact as proof unless and until it is disproved और may call for proof of it. या तो कोर्ट जब तक उसको डिसप्रूव नहीं कर दिया जाए तब तक, या तो उसको कॉल करेगी कोर्ट कि उसको प्रूफ कीजिए। कोर्ट क्या करती है, मे प्रेज्यूम करती है उस चीज़ के फैक्ट के रिगार्ड में। May presume provided by this act, ये हमें ध्यान रखना है। मे प्रेज्यूम के अंदर लिखा गया है प्रोवाइडेड बाय this act और शैल प्रेज्यूम में लिखा गया है डायरेक्टेड बाय this act. ठीक है, मे प्रेज्यूम में provided by this act, shall presume में डायरेक्टेड बाय this act और कंक्लूजन प्रूफ के अंदर दिखाया गया है डिक्लेयर बाय this act. क्या है, डिक्लेयर बाय this act. तो इससे हम बहुत इजी हो जाता है इस की पॉइंट को जानने का, मे प्रेजम्पशन के लिए, शैल प्रेज्यूम के लिए और कंक्लूसिव प्रूफ के लिए। तो मे प्रेज्यूम में है provided by this act presumption of fact, court may regard such fact as proved unless and until it is disproved. कि कोर्ट क्या करेगी, उसे मे प्रेज्यूम मानेगी कि हाँ वो फैक्ट है जब तक उसको डिसप्रूव नहीं कर दिया जाता। और कोर्ट क्या कर सकती है, कॉल कर सकती है, may call for proof of it, कि आप कोई प्रूफ लेके आइए, अगर आप इसको डिसप्रूव कर रहे हैं तो उसके लिए कोई प्रूफ लेके आइए। शैल प्रेज्यूम के लिए डायरेक्टेड बाय दिस, यहाँ पर कोर्ट ने डायरेक्ट कर दिया है, court shall presume as fact as proved. Court कैसे प्रेज्यूम कर रही है कि ये फैक्ट क्या है, प्रूव्ड है, ठीक है, अनलेस एंड अनटिल डिसप्रूव। यहाँ पर कोर्ट प्रूफ नहीं मांग रही कि आप इसको आके डिसप्रूव कीजिए, पर आप अगर लाते हैं तो उसको कोर्ट डिनाई भी नहीं कर रही है, पर कोर्ट को ये क्या करती है, इस फैक्ट को कोर्ट प्रूफ मान के चलती है, पर इसके लिए एविडेंस ले सकती है, बट कॉल नहीं करेगी, खुद आगे से चल के नहीं कहेगी कि आप इसको डिसप्रूव कर रहे हैं तो ला, एविडेंस ला के दीजिए इसको प्रूफ करने के लिए। पर अगर आप कोई प्रूफ देते हैं तो उसको एक्सेप्ट ज़रूर करेगी। कंक्लूसिव प्रूफ क्या होता है, when one fact is declared by this act, क्या कर दिया है इस फैक्ट को क्या कर दिया है, डिक्लेयर कर दिया है इस एक्ट के अंदर, एविडेंस एक्ट के अंदर डिक्लेयर कर दिया है to be a conclusive proof of another. Court shall on proof of one fact regard the other as a proof. क्या करेगी कोर्ट? कोर्ट शैल प्रूफ कर देगी एक फैक्ट को उस किसके रिगार्ड पे, दूसरे के रिगार्ड पे। Shall not allow evidence to be given for the purpose of disproving. Conclusive proof के अंदर तो डिक्लेयर ही कर दिया कि वो कंक्लूसिव है, हम इसके लिए कोई भी एविडेंस अलाउ नहीं करेंगे। तो हमने यूजली हमने तीन चीज़ है सेक्शन फोर के अंदर, मे प्रिज्म, शैल प्रिज्म और कंक्लूसिव प्रूफ। मे के अंदर है provided, provided by this act, shall के अंदर है डिक्लेयर्ड बाय दिस एक्ट और कंक्लूसिव प्रूफ के अंदर है, शैल के अंदर है डायरेक्टेड बाय दिस एक्ट और कंक्लूसिव प्रूफ के अंदर है डिक्लेयर्ड बाय दिस एक्ट, जो हमने अभी आज कवर कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे पार्ट सेकंड को। पार्ट सेक्शन, पार्ट सेकंड हमने बात की थी। पार्ट सेकंड मतलब हमने अभी चैप्टर वन पार्ट पढ़ा है, तो जो पार्ट फर्स्ट का चैप्टर टू है सेक्शन फाइव से लेके फिफ्टी फाइव तक को, उस सेक्शंस को रेंज को हम कवर करेंगे। Thank you.